हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट अमन त्रिपाठी और मेरे साथ आप देख रहे हैं on air Bharat. Indian cricket team के पूर्व कोच Ravi Shastri ने मौजूदा भारतीय cricket team coach Rahul Dravid पर निशाना साधा है। Ravi Shastri ने प्राइम वीडियो पर हुई एक डिस्कशन में कोच Rahul Dravid और सपोर्ट स्टाफ पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, आपको इतने ब्रेक क्यों चाहिए? ईमानदारी से कहूं तो आपको आईपीएल के दौरान दो से तीन महीने का ब्रेक मिलता है, जो एक कोच के तौर पर आपके लिए काफी है। इसके अलावा आपको अपनी टीम के साथ मजबूती से खड़े रहना चाहिए जहां भी आप हैं। साथ ही उन्होंने टीम के कप्तान को लेकर भी चुप्पी तोड़ दी है। उन्होंने कहा, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर एक अलग कप्तान है तो इसमें कोई भी गलती नहीं है। अगर रोहित शर्मा ओडीआई और टेस्ट फॉर्मेट में टीम की कप्तानी कर रहे हैं तो खेल के सबसे छोटे फॉर्मेट के लिए अलग कप्तान देखने में कोई भी गलती नहीं है। अगर वो hardikpandya भी हैं तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको बता दें कि इस वक्त भारतीय टीम 18 से 30 नवंबर तक न्यूजीलैंड के दौरे पर है, जहां भारतीय टीम को तीन टी ट्वेंटी और तीन ओडीआई मुकाबले खेलने हैं। जहां टी ट्वेंटी फॉर्मेट में hardikpandya टीम की कप्तानी करेंगे, वहीं ओडीआई फॉर्मेट में शिखर धवन टीम के कप्तान होंगे। अब आपका क्या सोचना है Ravi Shastri द्वारा Rahul Dravid और hardikpandya पर किए कमेंट को लेकर अपनी राय जरूर दें। आगे भी आपके साथ जुड़ेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे On Air Bharat. धन्यवाद।